हेलो गाईज, वेल्गम बैक टुमाइडो चैनल, एस केमिश्टडी अवे आप सक्सेच, जी हाँ आपको पता होगा कि कलरफूल आपको तरीके से सारी चीजी मिल रही है, और ये है कलास कच्छा बारांगे जी विज्ञान ध्यादो के सभी अतले गुत्तरी प्रश्ण जी और अगर इतना पढ़ लेंगे तो चैप्रश्ण दूसरे पढ़ने को जुरुत ही नहीं है, यूपी बोड पर इच्छा में इससे बाहर आपका आएगा ही नहीं, ठीक है न, क्योंकि एंसी आर्टी चुमें बता रहा हूं, जो प्रश्ण बार-बार पूशी जाते हैं, उन की इंदर डिस्विप्शन बॉक्स के इंदर लिंक दिया गया है, तो जाके जुएन कीजिए यह की है मिष्टडी टेलेगराम चैनल को, ठीक है, यहां पर है पुश्प में पुश्प संतु, पुश्प में पुश्प दल है, है हाँ पुश्प दल, स्वारी मिष्टव को ग लखक का पूर्वादिक होता या आप देखते होंगे बहुत ही अच्छे प्रकार का दिखाई देता है कलर को द होता है हुआ इसमें भी होता है उत Nahe रहित होता है इसी के द्वारा तो कि निए पर निए करताओ को आकर्षण चाहिए ही जोटा है थोड़ा मिस्टेक हो गया यहाँ पर युक्त ऑता है ठीक है ना यूक्त होता है क्योंकि typing हो रही है तोसेम्ни मिस्टेक कर दे रहे रहे ने इसी के कि पुस्पदल के क्या कार है तो जो पुस्पदल होता है इसका मुण्म कारो कार होता है पर आगण क्रिया को शंपन्य कराना होता अगर उस टाइप से देखे तो इसके बारे में थोड़ी डिफनीशन देख लेंगे तो यह बहुत ही सुंदर एम प्रंगीन भाग होता है तथा यह सुगंध युट्थ होता है पुस्पदल के दो कारे होते हैं सबसे पहला क्या होता है यह कलिका यह कलिका आवस्था में जनन होती है पुस्पदल है जो पुस्पदल होता है सबसे पहला यह की जनन अंगों की रच्छा करता है दूसरा यह कीट पर आगर्मिक्या होते बहुत ही सहायत आ करती है अगला प्रस्णेहा उन प्रकार के ब्रोण कोस में कितने किंद्रक होते हैं इसपास्ट कीजिए प्रगार के ब्रूण पोस्ट में कुल आठ किंद्रक तथा साथ कोशिकाय उपस्थित होती हैं कितने किंद्रक होते हैं तो पॉलिगोन प्रगार के ब्रूण पोस्ट में कुल आठ किंद्रक और साथ कोशिकाय उपस्थित होते हैं अता हम कह सकते हैं कि पॉलिगोन प्रगार क के भुण्ड पोस्त में किंद्ने किंद्र होते हैं इसी लिए इसे पॉलिगोनम प्रकार का भुण को शकहा जाता है अगला प्रश्ण है आभासी फ़लो के उदाहरण दीजी जो कि 1015, 1118, 1116 में प्रश्ण आया था या फिर किनी दो आभासी फ़लो के नाम लिखो या फिर किन निम्नलिखित उदाहरण जैसे सेव, नासपत्ती, इस्टावरी, अनननास, काजू, इत्यादी जो फल है वह आभासी फलों के क्या है उदाहरण है तो आभासी फलों के उदाहरण क्या क्या है सेव है नासपाती है इस्टावेरी है अनननास है काजू है इत्याद जितने भी है यह सभी क्या है यह आभासी फ़लों के उदाहरण है अगला प्रशन है आप यूगमन क्या होता है या अप यूगमन किसे कहते है अप यूगमन क्या होता है या फिर अप यूगमन किसे कहते है आप दे देता है कि अप यूगमन से आप क्या समझते है तो इस टाइप के प्रश है तो यह सब सारे नोट्स फ्री में आपको मिल जाएंगे वहां से अपना सारा आप तयार कर सकेंगे और वहां पर रिलेटिव वीडियो भी प्राप्ता कर पाएंगे तो जाके जोएं कीजिए यहां पर इसका उत्तर क्या हो जब भुरूण कोस के अंड कोसिका को छोड़कर जब भुरूण कोस की किसी भी कोसिका से बिना निसेचन के भुरूण का विकास होना अपयुगमन कहलाता है यहां पादप आगुडित होती है और जो ऐसे पादप होते हैं जिसमें अपयुगमन के क्रिया होती है वो अमेशा अमेशा क्या होते हैं आगुडित होते हैं इसका सबसे अच्छा उदारण क्या होता है एलियम होता है यह बहुत ही आप अगला प्रष्ण प्रश्ण क्या है दोहरा निश्येचन की परिभासा क्या होती है जो कि संधोजार अठार और आपका देखे कई कई टाइप के परश्चन आते हैं या पिर देदेगा आपका तक्रिया की खोजá सवरब्थम किस ने इस जी नवास्चीन ने लेरिया तथा लेलियम के पादपों में किया था आवरती बीजिपोधों में परागकण की जननकोशिकाओं से बने नर्युगमंग में एक से एक अंड कोजिका से तता दूसरा नर्युगमक दुतियक किंद्रक से सम्मिलित होता है और इनी की क्रिया को क्या केते हैं दोहरा निसेचन कहते हैं अगला प्रश्ण बहुत important क्या है परागन क्या होता है संदोजार भी संदोजार नीस संदोजार आपके प्रशनाया है जो की काफी क्या है आपका इंपॉर्टेंट है तो परागन क्या होता है तो पराग कड़ों का पराग कड़ों का पराग कोस से निकल कर उसी प्रजात की उसी प्रजात की पुस्प के वर्तिकाग्र तक अस्थानांतरन कोई क्या कहते हैं परागन कहते हैं परागण मुख्यत दो प्रकार का होता है पहला क्या होता है स्व प्रागण दूसरा होता आपका पर प्रागण तो प्रागण कितने प्रकार का होता है स्व प्रागण और पर प्रागण होता है अगला प्रशनेया पे जली प्रागण करने वाले पौधे के नाम लिखिये संद बहुत है अगर इसको तयार कलेंगे तो यहां से पूरा कंप्रूर तयार कर लिजिए गा है तो यहाँ पे आपका अगला पर्ष्ण मैं है यहाँ पर है कि गुदेदार फल कि दौल लिखो ततां के फल की अनुप्रस्त कार्ट का चितन का नावां की चितन बंताओ संदोजार बीस अंनी संदोजार अठार में ये प्रश्न पूछा गया है तो गुदे दार फल के दो राण आ आपको लखना है तथा country फल की अंदरध काट का ना है चितन आपको बनाना है क्या इसका उत्तर अपको लिखें गें गूदेदार फलो में एक या एक स्यधिक बीज होते हैं जो गूदेदार फलो होते हैं क्या होते हैं इसमें एक या एक स्यधिक बीज होते हैं और इनकी फल भित्ति प्रायर एपी कॉर्प, मीजो कॉर्प वा इंडो कॉर्प में अलग अलग होती है तो गूदेदार फलो में एक स्यधिक वीज होते हैं और इनकी फल भी इत्ति प्राय एपी कार्प, मीजो कार्प और एंडो कार्प में अलग अलग होती है तो यहां पर मैंने बताया क्लास्ट्रल बायलोजी चैप्टर टू के सभी किसको अतिलगुतरी प्रश्णों को मैंने डिस्कसन किया है इसका जो क्या मिल जाएगा पीडिएफ और नोट्स मिल जाएगा जाके आप वहां से डाउनलोड कर पाएंगे तो अभी जोईन कीजें अपने यसके मिशरी टेलराम को और यूटूब चैनल को तो ज़रूर सब्सक्राइब करें ओके दोस्तों थैंक्यू जैहिंद